खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP news को सब्सक्राइब कीजिए।
दिल्ली सरकार ने दिल्ली की DTC बसों में जहां महिलाओं के लिए सफर फ्री कर दिया है और मार्शल तैनात कर दिए हैं, तो वहीं DTC बस के कर्मचारी, ड्राइवर, मार्शल और कंडक्टर जो रोज पोल्यूशन से जूझते हैं, प्रदूषण से जूझते हैं, उनके लिए सरकार की तरफ से किसी तरह का कोई मास्क, इस तरह की कोई सुविधा नहीं दी गई है।
जो है दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और बढ़ते पोल्यूशन के साथ साथ जहां तरह तरह के सेफ्टी मेजर्स लिए जा रहे हैं, बच्चों की छुट्टियां हो गई हैं, तो वहीं दिल्ली में जो रोज़ सफ़र करने वाले हैं उनके लिए चुनौती काफ़ी बड़ी हो गई है। इस वक्त हम दिल्ली की DTC बस में मौजूद हैं और रोज़ सफ़र करने वाले यानी कि जो ड्राइवर और कंडक्टर हैं वो इस वक्त हमारे साथ DTC बस के मौजूद हैं। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि वो पोल्यूशन से किस तरीके से चुनौती जो है लेते हैं। दिल्ली में पोल्यूशन इतना बढ़ रहा है तो किसी तरीके का कोई सेफ्टी मेजर लेते हैं आप? मास्क वगैरह नहीं लगा रहे?
मैम हैंकी लगा के और हेलमेट लगा के आते हैं मॉर्निंग में बाइक पे।
सरकार की तरफ से कोई मास्क वगैरह आपको नहीं मिला है?
कोई इशू नहीं हुआ, कोई इशू नहीं हुआ अभी हम।
तो आप देख सकते हैं सरकार की तरफ से जहां बच्चों को मास्क बांटे जा रहे हैं, तो वहीं दिल्ली सरकार के अंदर ही जो काम करने वाले कर्मचारी हैं उनको अभी भी किसी तरीके की कोई मदद जो है, किसी तरीके की कोई मास्क जो है वो अभी तक नहीं मिला है। कैमरा पर्सन दीपक चौधरी के साथ मदीहा खान, ABP news, Delhi.
तो दिल्ली सरकार की तरफ से हमेशा कोशिश होती है कि हम सबके बारे में सोचते हैं, लेकिन अपने इन DTC कर्मचारियों के बारे में भी केजरीवाल सरकार को सोचना चाहिए, जो इस जहरीली हवा के बीच में इनके लिए मजबूरी है काम करना। दिल्ली की हालत आपने देख ली, ये हालात क्यों बने हैं, इसके लिए सरकारों ने अपना काम ठीक से नहीं किया। अब राजनीति इस पर फुल हो रही है, जिम्मेदारी की जो टोपी ट्रांसफर है वो किया जा रहा है। केजरीवाल ने सारा ठीकरा पंजाब हरियाणा के मत्थे मढ़ दिया है। केजरीवाल कल बच्चों से कह रहे थे कि कैप्टन अंकल को, खट्टर अंकल को चिट्ठी लिखो। सवाल यह है कि अगर पराली की समस्या थी तो केजरीवाल जी ही मिल लेते, कुछ रास्ता निकाल लेते। अब बच्चों से कह रहे हैं।
और अब दिल्ली के लोग परेशान हो चुके हैं पोल्यूशन से। हम स्पेसिफिक टाइमलाइंस चाहते हैं पंजाब सरकार से, कैप्टन सरकार से, खट्टर सरकार से और केंद्र सरकार से। दिल्ली की जनता स्पेसिफिक टाइमलाइंस चाहती है। आप हमें बताइए कि आप कब तक पराली जलाना बंद करवाएंगे, आप कब तक हमारे पंजाब और हरियाणा के किसानों को टेक्नोलॉजी और मशीनें उपलब्ध करवाएंगे। आपकी भी जवाबदेही तय होनी चाहिए। दिल्ली की जनता अब आपसे स्पेसिफिक टाइमलाइंस और माइलस्टोन्स मांगती है कि आप हमें बताइए कब तक आप पराली जलाने का ये बंद करेंगे।
तो देखिए, केजरीवाल जी सवाल पूछ रहे हैं, पराली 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 कर रहे हैं, लेकिन वो बताएं कंस्ट्रक्शन साइट्स को पहले बंद क्यों नहीं किया गया? वो बताएं कि वाहनों को लेकर उन्होंने क्या कदम उठाए, क्या आपने पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इतना मजबूत किया कि लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करके दफ्तर जाएं? क्या आपने किया जो सड़क के किनारे धूल होती है उसके लिए? आप ये भी जवाब देना बनता है। आप ठीकरा फोड़कर इतिश्री नहीं कर सकते, नहीं बच सकते। दिल्ली में चुनाव से पहले प्रदूषण के हालात हैं, राजनीति तो होनी ही है। बीजेपी सांसद गौतम गंभीर ने कहा है कि केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो बहुत की, लेकिन काम कुछ नहीं किया।
आप जानते हैं इस वक्त देश की राजधानी दिल्ली की हालत क्या है। स्वास्थ्य को लेकर इमरजेंसी लागू कर जानी पड़ती है सरकार को। हालात ऐसे हैं कि आप बाहर निकलेंगे तो आपको लगेगा आप किसी गैस चेंबर में झोंक दिए गए हैं। और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ इंटरनेशनल क्रिकेटर, पूर्व क्रिकेटर कहिए, नए नवेले राजनीतिज्ञ गौतम गंभीर। और आप जानते हैं कि राजनेता के रूप में उनकी जो पहली पारी है वो बड़ी सफल रही है। बहुत बहुत स्वागत है, सांसद बने अभी अभी हम दिल्ली के। गौतम, बहुत बहुत स्वागत है आपका। लेकिन मैं सवाल पूछना शुरू करूं उससे पहले ये जानना चाहती हूं कि पूर्व क्रिकेटर के नाते आप आज जवाब देने वाले हैं, वैसे सवाल करूं या एक नए नवेले राजनीतिज्ञ के नाते मुझे आपसे सवाल करने चाहिए?
देखिए, पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप जिस भी तरीके से पूछना चाहते हैं सवाल आप पूछिए, चाहे एक्स क्रिकेटर के नाते से या फिर नए पॉलिटिशियन के नाते से, वो आपकी मर्जी है। मैं यहाँ पर आंसर देने के लिए बैठा हूँ, जो भी सही आंसर्स होंगे और बिल्कुल स्पष्ट आंसर होंगे।
इजी बॉल फेंकने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया गौतम गंभीर। लेकिन मेरा पहला जो सवाल है अब एक दिल्ली के बाशिंदे होने के नाते होगा, और वो ये है कि दिल्ली में इस वक्त आप कैसा महसूस कर रहे हैं? गौतम गंभीर इस आबो हवा को कैसे ले रहे हैं?
देखिए, मैं वैसे ही महसूस कर रहा हूँ जैसे बाकी सारे दिल्ली वासी कर रहे हैं, पूरी दिल्ली की जनता कर रही है, उसी तरीके से महसूस कर रहा हूँ जैसे छोटे बच्चे से लेके बड़े बूढ़ों तक महसूस कर रहे हैं, वैसे ही मैं भी महसूस कर रहा हूँ। और कहीं ना कहीं जो ये एडवर्टिजमेंट देखने को मिलता है, थोड़े दिन पहले मुझे किसी ने ये बात बोली जो मेरे को बहुत ज़्यादा फील हुई, जब किसी ने कहा कि दिल्ली वासियों को एडवर्टाइजमेंट की ज़रूरत नहीं है, वो दुनिया में या फिर देश के किसी भी कोने में चले जाएं, अगर सिर्फ मास्क पहन के चले जाएं ना तो लोगों को पता चल जाएगा कि वो दिल्ली से आए हैं। तो उनको अपनी आइडेंटिटी और अपनी जगह या अपना स्टेट बताने की ज़रूरत नहीं है वो कौन से स्टेट से हैं। तो हमने दिल्ली को इस तरीके की दिल्ली बना दी है कि आपको एडवर्टाइजमेंट के लिए सिर्फ मास्क पहनना है।
आप सही कह रहे हैं, लेकिन गौतम, पूर्वी दिल्ली से आप सांसद हैं और वहीं पर वो बड़ा सा कूड़े का पहाड़ भी दिखाई देता है। इसका किसी तरह का कोई हल है कि नहीं है? हम इसी तरीके से राजनीति में उलझ कर रह जाएंगे या कभी सच में तरीके की सांस भी ले पाएंगे?
देखिए, मैं आपको बताता हूँ, बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपने पूछा। मेरे को 5 महीने हुए हैं सांसद बने और गाजीपुर लैंडफिल पे जो है, जो एशिया का सबसे बड़ा कूड़े का पहाड़ है, उस पर काम शुरू हो गया है, उस पर पायलट प्रोजेक्ट लग गया है, 4 मशीनें और लग जाएंगी और जो अभी पायलट प्रोजेक्ट लगा है वो 600 टन कूड़ा हर दिन ख़त्म करता है। जब 4 और मशीनें लगेंगी तो वो 2400 टन कूड़ा ख़त्म करेगा। और अभी जो वहाँ पर इनपुट है, जो वहाँ पर कूड़ा जाता है वो 2000 टन कूड़ा जाता है। तो जब अब 3 और मशीनें लग जाएंगी तो फिर आपको हर दिन वो पहाड़ नीचे होता दिखेगा। और दूसरी चीज़ जो हमने अभी 4 महीने में करी है कि जो ग्राउंड लेवल पे वेस्ट सेग्रीगेशन है, जिस तरीके से हमने कंपोस्ट मशीन लगाई है, ऑलरेडी आपके मेरे क्षेत्र में 10 कंपोस्ट मशीन लग चुकी हैं, हम 5 और कंपोस्ट मशीन लगा रहे हैं कि जिससे जो हम सड़क पे या जो हम एरिया में कूड़ा ख़त्म कर सकते हैं, जो कूड़ा हम गाजीपुर लैंडफिल पे नहीं बेचते और जो वहाँ पर पायलट प्रोजेक्ट ऑलरेडी लग चुका है, 3 और मशीनें लगेंगी। तो इससे आप देखेंगे कि जो मेरे इस टेन्योर में वो पहाड़ ज़रूर नीचे आएगा, उसकी हाइट नीचे होगी। मैं ये नहीं कहता कि 5 साल में पूरा पहाड़ ख़त्म हो जाएगा, लेकिन एक्शन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है।
All the best Gautam. आप जिस तरीके से अपना काम गिना रहे हैं उसी तरीके से अरविंद केजरीवाल आज 5 बजे अपना काम गिना रहे थे और उन्होंने कहा कि ये जो विपक्ष आरोप लगा रहा है ये बेसिकली आरोप मुझ पर नहीं लगा रहा है, ये दिल्ली की जनता पर आरोप लगा रहा है। विपक्ष सिर्फ और सिर्फ दिल्ली की जनता को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। हमने तो इतना सारा काम कर लिया, हमारे दिल्ली के बच्चों ने पटाखे कम जलाए हैं, हमारे दिल्ली के बाशिंदों ने जो है वो डेंगू और मलेरिया से लड़ने के लिए सड़कों पर उतरकर एक वॉर जो है वो छेड़ दिया था इन मच्छरों के खिलाफ, लेकिन दिल्ली की जनता का अपमान कर रहे हैं विपक्षी सवाल उठाकर।
देखिए, मैं एक सिंपल सवाल पूछना चाहता हूँ, जब आप मेहनत करते हैं तो वो उसकी परफॉर्मेंस, उसका रिजल्ट दिखना चाहिए। आप 4.5 साल पावर में रहे और आज भी दिल्ली की जनता को वही मास्क पहनने पड़ते हैं, वही गैस चेम्बर दिल्ली है, उसी तरीके से हम बात कर रहे हैं कि बाहर जाना मुश्किल हो गया है, बच्चों को फिर से वही स्कूल की हॉलीडेज़ हो गई हैं। तो जब आपने गाजीपुर लैंडफिल की बात करी थी, जब आप 5 साल बाद मुझसे पूछेंगे कि गाजीपुर लैंडफिल का क्या हुआ, तो मैं आपको ज़रूर बता पाऊंगा कि उसकी हाइट जब मैं एमपी बना था तब कितनी थी और अब कितनी है 5 साल बाद। लेकिन अगर आप अरविंद केजरीवाल जी से यही सवाल पूछें कि जब वो सीएम बने थे और आज जब उनका टेन्योर खत्म होने जा रहा है 5 साल का, तो क्या दिल्ली के पोल्यूशन लेवल में किसी तरीके का कमी आई है? आज भी स्कूल हॉलीडेज़ हैं, आज भी मास्क पहने जाते हैं। आज लास्ट ईयर भी श्रीलंका की टीम ने टेस्ट मैच खेला तो वहाँ पर मास्क पहन के खेले, बांग्लादेश के प्लेयर्स अभी भी मास्क पहन के प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो इस तरीके की दिल्ली चाहते हैं आप? मेरे को नहीं लगता कि मैंने अपने करियर में या 38 साल की उम्र में कोई ऐसी जगह देखी है, कोई ऐसा स्टेट देखा है, कोई ऐसी कंट्री देखी है जहाँ पर इंटरनेशनल एथलीट्स मास्क पहन के पोल्यूशन की वजह से मास्क पहनते हैं और वहाँ ट्रेनिंग करते हैं या मैचेस खेलते हैं।
आपको पता है गौतम, मेरा लगभग 4 साल का बेटा है और उसने कभी मेरे ख्याल से ऐसी धुंध नहीं देखी है। उसने देखा ही नहीं है कि बिल्डिंग जो है धुएं के पीछे छुप जाती है या धुंध के पीछे छुप जाती है। So he was sitting in the car with me और उसने अपनी आंखें मलते हुए मुझसे कहा कि मम्मा मेरी आंखें शायद ख़राब हो गई हैं। This is what the kids in Delhi NCR right now are experiencing.
Absolutely. My daughter, she's 5 and she asked me the same question. And probably she asked me a question just today itself कि जब आपने स्कूल्स की छुट्टी कर दी है 5 नवंबर तक, she asked me this question that why do we have holidays? Why am I having holidays till 5th? And what do I tell? कि आपका pollution level, आप बाहर साफ हवा में सांस नहीं ले सकते. So this is what we are giving to the next generation. And who to be blamed? I think इतने बड़े बड़े एडवर्टाइजमेंट, इतने बड़े बड़े होर्डिंग्स, इतनी बड़ी बड़े बातें कि जी हमने ये कर दिया, हमने पोल्यूशन के लिए वो कर दिया, and look what you've got into. Can someone, जो आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा है, can you ask the same question to the CM of Delhi कि this is the kind of Delhi he wanted? कि अब 5 साल का बच्चा ये पूछ रहा है कि मेरी स्कूल की छुट्टियां क्यों हुई है, और आपके 4 साल के बच्चे ने पूछा कि क्या मेरी आंखें खराब हो गई। What answer should I give him? मैं उनको, अपनी बेटी को ये बोलूं कि जी आप बाहर साफ हवा में सांस नहीं ले सकते, इसलिए आपकी स्कूल की छुट्टी हुई है? So this question should have been asked to the CM of Delhi, not to me.
All right Gautam Gambhir, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और मुझे लगता है इसी सवाल के साथ इस प्रोग्राम को मुझे ख़त्म करना चाहिए और इसी मंच पर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को आमंत्रित करना चाहिए कि एक तरफ गौतम गंभीर हो जिनकी 5 साल की बेटी जिनको वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो जनता उनसे सवाल पूछ रही है और वो उन सवालों का जवाब दे।
Thank you so much.
गौतम, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
प्रदूषण का आपातकाल है और प्रदूषण को लेकर अब राजनीति भी काफी तेज हो गई है। टोपी ट्रांसफर का दरअसल खेल चल रहा है, एक दूसरे पर आरोप लगाने का खेल इस वक्त चल रहा है दिल्ली में। केजरीवाल पंजाब की कांग्रेस और हरियाणा की बीजेपी जेजेपी सरकार पर आरोप लगा रहे हैं। केजरीवाल पराली पराली कर रहे हैं, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि दिल्ली को गंदा कौन कर रहा है, ये आपको दिखाएंगे तो आप भी सोचेंगे कि पराली ही नहीं और भी कारण जिम्मेदार हैं। अरविंद केजरीवाल, कैप्टन अमरिंदर सिंह, मनोहर लाल खट्टर, इन लोगों ने क्या किया? पराली का तो कुछ हद तक रोल है ही, लेकिन इसके अलावा भी कई चीजें दिल्ली में ऐसी हो रही हैं जिस पर आपका नियंत्रण था। पिछले एक साल के दौरान आप उस पर कुछ कर सकते थे। दिल्ली की हवा को कौन गंदा कर रहा है? देखिए दिल्ली में इस वक्त क्या हो रहा है, 1 करोड़ से ज्यादा गाड़ियां सड़कों पर चल रही है, जिसकी वजह से प्रदूषण बढ़ता है, प्रदूषण होता है। 5000 से ज्यादा फैक्ट्रियां रिहायशी इलाकों में चल रही है, उससे भी प्रदूषण होता है। और कोयले से चलने वाले पावर प्लांट्स भी दिल्ली में हैं। प्रदूषण कोयले के धुएं से भी होता है और कंस्ट्रक्शन साइट्स है जिसकी वजह से धूल उड़ती है और प्रदूषण में अपना ये योगदान देता है। नगर निगम का कूड़ा जलना ये भी एक बड़ी वजह है। इस सब के लिए आपने क्या किया? अब आप सिर्फ पराली पराली का रोना रो रहे हैं। अब देखिए दिल्ली को कौन कितना गंदा कर रहा है।
PM10 का लेवल ये क्या होता है ये आपको बताते हैं। ये हवा में वो कण होते हैं जिसकी वजह से प्रदूषण फैलता है। इसमें सबसे ज्यादा 56% सड़क की धूल होती है। PM 2.5 क्या होता है? हवा में वो सूक्ष्म कण होते हैं जिनका व्यास 2.5 माइक्रोक्रॉन से कम होता है और PM 2.5 का स्तर ज्यादा होने पर ही धुंध बढ़ती है, विजिबिलिटी का स्तर भी इससे गिर जाता है। प्रदूषण में इसका योगदान 38% के करीब। और देखिए पराली से क्या होता है, 27% पराली प्रदूषण के लिए जिम्मेदार है। 1 नवंबर को 46% तक जिम्मेदार, यानी कि पराली से होने वाले धुएं से प्रदूषण काफी ज्यादा बढ़ा। 1 नवंबर को 46% जो प्रदूषण हुआ उसके लिए 46% पराली जिम्मेदार है। अब देखिए पराली जलाने की घटनाएं कैसे बढ़ी हैं। अगर सबसे पहले हम पंजाब की बात करें तो 27 अक्टूबर तक ये जो आंकड़ा था ये था 7,842, जो 27 अक्टूबर को 12,027 तक पहुंच गया। लेकिन 30 अक्टूबर तक आते आते पराली की घटनाएं और हुई, 19,669 के स्तर पर चला गया, यानी कि 19,669 वाक्य पराली जलाने के हुए। 30 अक्टूबर तक हरियाणा में 4,221 जगह पर पराली जलाने की घटनाएं हुई।